कितार से इंतियाज आलम की रिपोर्ट सरकार द्वारा मध्यान भोजन के लिए उपलब्ध हुई राशी का वित्रण विद्याले बंद के कारण नहीं हो पाई थी परन्तु सरकार के निर्देशा अनुसार करोना गाइडलाइन का पालन करते हुए पुना विद्याले प्रारंब हुई है और सभी छात्र छात्राओं का उपस्थिती 20 प्रतिसत होने लगी है जिसके उपरान तो बच्चों के अभिभावग एवं प्रबंदन समीती के सदस्यों ने यह निर्निल किया कि सरकार द्वारा प्राप्त राशी 28,930 रुपे का 362 चात्र चात्राओं के बीच वितरन कर दिया जाए जिसका शुरुआत मुख्या चंद्रदेव उनाओं के द्वारा मंटू ठाकूर, विनीट ठाकूर, अरपना कुमारी, आकरिती कुमारी के बीच वितरन किया गया बैठक में शामिल प्रदाना द्यापक, लखन राम, पंचायर समिती सदस्य मुख्लाल सिंग, उपमुख्या उपेंद्र ठाकूर, धिरेंद्र चौदरी, सुदेश्वर चौदरी, मनोज यादव, सूरद सिंग, धर्मेंद्र राम, वार सदस्य सुमेर राम, नागेंद्र प्रजापती सहीत अने लोग शामिल थे